हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की और इस हेडलाइन को आप देख सकते हैं। इसके ऊपर काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि इसके ऊपर ये जो जानकारी है, ये रिपोर्ट है, इसके बारे में जो है बताइए। तो ये जो है अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको जो है हम हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे और ये कब की न्यूज़ है, कब की रिपोर्ट है, ये भी आप देख सकते हैं, तीस जनवरी की। क्या इसका इफेक्ट सोमवार को पड़ सकता है नहीं, वो भी हम देखेंगे और साथ साथ इसके चार्ट के ऊपर भी चर्चा करेंगे। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, छोटा सा वीडियो है। अभी इसका हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को, और अगर आपकी adani total gas के अंदर इन्वेस्टमेंट है, होल्डिंग है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। हमारे चैनल को एक बार विजिट जरूर करें। साथ साथ हम डेली एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, उसके अंदर हम ऐसे शेयर जो है स्टॉक शेयर करते हैं जिसके अंदर आने वाले समय में तेजी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो वो वीडियो, पुराने वीडियो, प्रीवियस वीडियो भी जरूर देखें और आज भी हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे, वो भी जरूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप हेडलाइन को देख सकते हैं कि adani total gas planning rupees अठारह हज़ार करोड़ इन्वेस्टमेंट ऑन सीजीडी इंफ्रास्ट्रक्चर से सीईओ। पहले तो इस रिपोर्ट को जो है आप इंग्लिश में देख सकते हैं, चाहे तो पढ़ सकते हैं, फिर इसका हम हिंदी में अनुवाद करेंगे ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। तो ये इसकी रिपोर्ट है इंग्लिश में, और अब जो है हम इसका हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं गूगल के ज़रिए। अब इसके अंदर ट्रांसलेट, ट्रांसलेट के अंदर अगर कुछ गलती है तो उसका हमें पता ही नहीं, लेकिन गूगल के ज़रिए इसका जो है ट्रांसलेट किया है ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हेडलाइन की सीईओ का कहना है कि adani total gas CGD infrastructure पर अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए के निवेश की योजना बना रही है। पीएनजीआरबी द्वारा जीए आवंटन के ग्यारहवें दौर के बाद कंपनी के पास एक सौ चौबीस जिलों में बावन भौगोलिक क्षेत्रों के लिए सीजीडी लाइसेंस है। और इसकी तारीख और टाइम आप देख सकते हैं, तीस जनवरी को जो है कि ये रिपोर्ट है। <clears throat> तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आगे देखते हैं कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी सुरेश पी मंगलानी के अनुसार adani total gas ने अगले सात आठ वर्षों में भौगोलिक क्षेत्रों में शहरी गैस वितरण बुनियादी ढांचा स्थापित करने के लिए सोलह हज़ार रुपये से अठारह हज़ार करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना बनाई है। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड द्वारा जीए आवंटन के ग्यारहवें दौर के बाद कंपनी के पास एक सौ चौबीस जिलों में बावन भौगोलिक क्षेत्रों के लिए सीजीडी लाइसेंस है। बारहवें दौर की बोली चल रही है और आवंटन फरवरी मार्च में होने की उम्मीद है। मंगलानी ने एनडीटीवी प्रॉफिट को एक विशेष साक्षात्कार में बताया कि हमने नौवें और दसवें दौर में दिए गए भौगोलिक क्षेत्रों के बुनियादी ढांचे की स्थापना में पूंजीगत व्यय तेज कर दिया है। अब हम ग्यारहवें दौर में दिए गए जीए के लिए निवेश बढ़ाने की योजना बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि कंपनी को उम्मीद है कि पीएनजी के लिए सरकार के राष्ट्रव्यापी अभियान से लोगों में जागरूकता पैदा होगी और ऊर्जा मिश्रण में प्राकृतिक गैस की मात्रा बढ़ाने को गति मिलेगी।
ये सीजीडी कंपनियों और उपभोक्ताओं दोनों के लिए अच्छा होगा। सीईओ ने सरकार द्वारा नीतिगत समर्थन भी प्रकाश डाला। कि मंगलानी ने कहा कि सरकार ने प्रशासित मूल्य तंत्र गैस पर 6.5 डॉलर प्रति एमएमबीटीयू की सीमा लगाई है और घरेलू तेल खोजकर्ताओं द्वारा नीलाम की जाने वाली उच्च दबाव उच्च तापमान वाली गैसों पर ऊपरी सीमा है, जो सीजीडी कंपनियों को उनकी लागत पर नियंत्रण रखने में सहायता करती है। और आखिर में यहाँ पर देख लेते हैं कि उन्होंने कहा कि ये हमारे लिए बहुत बड़ी मदद है क्योंकि हमें सरकार द्वारा एपीएम गैस आवंटन का 50 से 60 प्रतिशत प्राप्त होगा। उनके अनुसार पुनर्गैसीकृत एलएनजी की कीमतें मूल्य वक्र में नरमी की ओर बढ़ रही है और वित्त वर्ष 2026 के उत्तरार्ध में अतिरिक्त आपूर्ति की मदद है, उम्मीद है, आपूर्ति की उम्मीद है। तो यह हमारे लिए अच्छा होगा क्योंकि हम बहुत सारे एलएनजी टर्मिनल स्थापित कर रहे हैं और सीजीडी कंपनियों और उपभोक्ताओं के लिए भी अच्छी खबर है। तो ये जो है इसकी पूरी की पूरी रिपोर्ट है और जिसका हमने हिंदी में ट्रांसलेट किया। अब इसके चार्ट के ऊपर भी चर्चा कर लेते हैं और उससे पहले बात करते हैं कि क्या इस खबर का असर जो है सोमवार को पड़, पड़ सकता है नहीं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि क्योंकि ये जो है तीस जनवरी की रिपोर्ट है तो ये खबर जो है जब मार्केट चालू था, मतलब कि फ्राई I think तीस जनवरी को, तो मतलब कि ट्यूसडे था तीस जनवरी को, तो सोमवार को तो इसका इफेक्ट जो है नहीं पड़ सकता, बल्कि इसका जो इफेक्ट है मुझे ऐसा लग रहा है कि लॉन्ग टर्म के लिए पड़ सकता है, क्योंकि ये जो है एक मतलब कि रिपोर्ट को हमने पूरा देखा तो लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छा रह सकता है, मतलब कि एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल के लिए अगर बात करें तो ऐसा मुझे लग रहा है। अभी जो है टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम बात कर लेते हैं शॉर्ट टर्म की, तो यहाँ पर जो है एकदम ये अभी जो प्राइस है हज़ार रुपये के आसपास की क्लोजिंग रही, मेक और ब्रेक लेवल के आसपास है। और अगर आपने हमारे कल की वीडियो नहीं देखी तो वो आप देख सकते हैं। कल इसके ऊपर वीकली चार्ट के ऊपर भी हम एनालिसिस करेंगे तो वो भी ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर हम देख लेते हैं ये जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देखेंगे देखेंगे जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। ये ऊपरी ट्रेंड लाइन, ये निचली ट्रेंड लाइन, अभी इसका बीच में प्राइस खड़ा है, सपोर्ट अभी नज़दीक दिख रहा है। और पिछले तीन चार दिन की अगर बात करें, ये यहाँ पर जो है डिलीवरी वॉल्यूम अच्छा खासा यहाँ पर लग रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं फिबोनाची के रिट्रेस में लगाए हैं, ये काफ़ी जो है यूजफुल रह सकते हैं। इसके अंदर अगर आप देखें अभी जो है प्राइस हज़ार रुपये के आसपास है, तो नौ सौ अस्सी रुपये का जो जोन है, और ये जो रिट्रेसमेंट है जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की ये जो तेज़ी आई थी अभी पिछले दिनों में, उसके रिट्रेसमेंट आप देख सकते हैं। और प्राइस के अंदर थोड़े से चेंजेस हो सकते हैं। पाँच सौ तीस रुपये के आसपास ये भागा था साढ़े बारह सौ के आसपास। अब इसका जो है सिक्सटी वन परसेंट के आसपास का जो रिट्रेसमेंट नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास है, अभी प्राइस उस लेवल के आसपास है।
और उसके नीचे अगर देखें सपोर्ट और रजिस्टेंस इसको जो है कहाँ पर मिल सकते हैं, तो ये नीचे में अगर देखें फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट जो कि नौ सौ रुपये के आसपास है, यहाँ पर इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। उसके नीचे का सपोर्ट जो है यहाँ पर थर्टी एट परसेंट के आसपास का रिट्रेसमेंट जो कि आठ सौ रुपये के आसपास है। तो ये एक जानकारी की बात है, यहाँ पर मतलब कि इसको सपोर्ट मिल सकता है। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें, बाउंस बैक आता है तो पहला इसका जो रजिस्टेंस एरिया ग्यारह सौ रुपये के आसपास लग रहा है, क्योंकि वहाँ पर है सेवेंटी एट परसेंट का फिबोनाची का रिट्रेसमेंट। उसके बाद देखें तो ये साढ़े बारह सौ रुपये के आसपास वहाँ तक ये गया था, यहाँ तक। और अगर साढ़े बारह सौ को क्रॉस करता है तब जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके बाद की अगर बात करें तो फिबोनाची के रिट्रेसमेंट की बात करें तो ये इसका रिट्रेसमेंट जो है नजर आ रहा है सत्रह सौ रुपये के आसपास, तो वहाँ तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है, लेकिन उससे पहले भी जो है कुछ इसको रजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। और अब देखते हैं इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस भी हम देख लेते हैं। शॉर्ट टर्म की बात करें, जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो सपोर्ट और रजिस्टेंस होते हैं तो अगर एक सब ये जो यहाँ पर इसने शुरुआत हुई थी तेज़ी की, एक हाई बनाया था, उसके बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आई, कंसोलिडेशन हुआ, तो एक हाई को जब ये ब्रेक किया फिर उसके अंदर जो है एक अच्छी खासी तेज़ी आई थी। तो अब की बार भी मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये साढ़े बारह सौ रुपये को क्रॉस करता है तब इसके अंदर जो है फर्दर तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। तब तक इसके अंदर या तो कंसोलिडेशन या तो थोड़ी मतलब कि प्रॉफिट बुकिंग आने की अभी संभावना हो सकती है। और अभी जिस प्राइस के ऊपर है ये मेक और ब्रेक लेवल है, ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं। और आने वाला हफ्ता काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है। यहाँ पर जो है इसके अगर जैसे कि हमने देखा ट्रेंड लाइन की बात करें, एक तो ये लो है, उसके बाद ये हाई है। अगर ये दोनों ही हाई को एक हज़ार और पैंसठ रुपये के आसपास को अगर ये क्रॉस करता है तो जो ये लोअर हाई की सिचुएशन बनी हुई है उसका एक जो है ब्रेकआउट होने की संभावना हो सकती है। फिर इसके अंदर जो है ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ, बारह सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। तो पहले तो अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। हज़ार रुपये का प्राइस है, एक समरी ले लेते हैं। नीचे के अगर नज़दीकी सपोर्ट की बात करें तो नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास का दिख रहा है। उसके बाद देखें तो नौ सौ पचास, उसके बाद देखें तो नौ सौ बीस और उसके बाद देखें तो नौ सौ रुपये का लेवल। और ये जो है इसके नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं और ये थोड़े से दूर के सपोर्ट, अभी शॉर्ट टर्म की बात हो रही है। और अगर अब रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस नज़दीकी रजिस्टेंस जो है एक हज़ार और पंद्रह के आसपास का दिख रहा है। उसके बाद देखें तो एक हज़ार और तीस, उसके बाद देखें एक हज़ार और पैंसठ और उसके बाद देखें तो अभी फिलहाल जो है ग्यारह सौ रुपये के आसपास का जोन। ये इसके नज़दीकी रजिस्टेंस और ये थोड़े से दूर के रजिस्टेंस। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर आप नज़र बना कर रख सकते हैं। और यह एक से दो दिन की बात हो रही है। और कल वीकली चार्ट के ऊपर हम चर्चा करेंगे तो वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर जानकारी अच्छी लगी आपको तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.